आवाज़ विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है और विशेष में आज आपसे भेंट करवा रहे हैं एक बड़ा ही चर्चित चरित्र है। वैसे उनका सारा जीवन आर्ट और आर्किटेक्चर इन दोनों चीज़ों से बड़ी गहराई से जुड़ा रहा, लेकिन इस आर्ट और आर्किटेक्चर की जो भौतिक स्पष्टता है उसको उन्होंने अलौकिक तौर पर भी समझने की कोशिश की और उसे जब उन्होंने अपनी चेतना के स्तर पर समझा तो सीधे विपस्सना की खोज में लग गए और वो विपस्सना जिसको विशेष रूप से देखना है उस कार्य में जुट गए। और इसके बाद जो अनुसंधान उनके सामने आया वो उन्होंने लोगों के समक्ष इस तरह बांटा कि जैसे उनका अपना कोई उनकी अपनी भाषा में उन्हें उनके अपने जीवन की बात सिखा और समझा रहा हो। जी हाँ, आज आपसे भेंट करवा रहा हूँ Acharya Sudhakar Chowdhary सर से। जायबाई ज्ञानपीठ, जायबाई चौधरी ज्ञानपीठ, इस ज्ञानपीठ के वे संचालक भी हैं। जायबाई चौधरी का नाम ये बाबा साहब के आंदोलन से तब जुड़ जाता है जब नागपुर में पहली बार अखिल भारतीय स्तर का महिलाओं का सम्मेलन होता है। उसके आयोजन में जायबाई चौधरी होती है। जायबाई चौधरी के परिवार का ये वो पुत्र जो अभी आपसे जिनकी भेंट करवा रहा हूं, एक बात को समझिएगा कि ज्ञान दान का वो कार्यक्रम तब से जायबाई चौधरी ने शुरू किया, वो आज भी चल रहा है। आज हम बातचीत करेंगे Acharya Sudhakar Chowdhary साहब से। सर, कार्यक्रम में आपका स्वागत।
जय भीम सर।
जय भीम, नमो बुद्धाय।
हाय।
आ, एक बात जो मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि एक बड़ा लंबा समय आपने बिताया है आ, अपने अंतरंग की खोज में, अपने भीतर की खोज में, और इस भीतर की खोज से जो कुछ पाया आपने उसको आपने लोगों में बांटा भी। आर्ट और आर्किटेक्चर को आपने अपने जीवन का अंग बिल्कुल भीतर से बाहर तक बना लिया। हम आपसे इस वक्त ये जानना चाह रहे हैं कि ये जो आपकी सारी खोज है, ये खोज अगर वर्तमान समय में जितना कॉन्फ्लिक्ट हम देखते हैं एक ही मनुष्य के बीच में, क्योंकि समय इस समय कोरोना का संक्रमण चल रहा है, संक्रमण का काल है, लोग बड़े ही अजीब तनाव से गुजर रहे हैं, लेकिन इन तनावों में जिनके पास कोई हेल्थ इश्यू नहीं है उनके पास ब्रेड का इश्यू है, कोई स्वास्थ्य से लड़ रहा है, कोई स्वास्थ्य से जूझ रहा है, कोई भूख से लड़ रहा है, भूख से जूझ रहा है। जीवन की समस्याएँ बड़ी विकराल रूप से उसके सामने है और ऐसे में वो बड़ा संभ्रम में आ गया है। आपको क्या लगता है कि ऐसी अवस्था में अपने भीतर की जो खोज होती है वो और हमारे इस पूरे वातावरण के साथ, इस पूरी प्रकृति के साथ, इस पूरे नेचर के साथ जुड़ने की जो कला है, जो तथागत इस संसार को सिखा कर जाते हैं, उस कला को आप आपके आर्किटेक्चर के हिसाब से कैसे समझाएँगे?
आज एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपने पूछा और इसका उत्तर सम्यक संबुद्ध ने प्रतीत्य समुत्पाद में दिया है
जी। जी। अच्छा।
और
आ, मतलब जिसे हम लोग ये कार्य कारण भाव जिसे कहते हैं, मतलब जिसका आधुनिक विज्ञान भी जिसको कहता है कि नहीं ये ही संसार का महत्वपूर्ण सिद्धांत है।
भाव कहते हैं एग्जैक्टली जी हाँ सिद्धांत है जिससे सारा कारोबार चल रहा है और इसे कॉज एंड इफ़ेक्ट थ्योरी भी कहते हैं।
जी जी जी। जी जी जी। जी।
मगर अपने स्वानुभव से
जी।
रिसर्च के बाद सिद्धार्थ गौतम ने इसे खोजा और ये इसके बारे में बहुत संभ्रम है।
हम्म हम्म।
पंडित भिक्षुओं में
जी ये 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 जी ये ये संभ्रम कैसे कैसे पैदा होते हैं?
हाँ तो वो बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म हम्म।
तो इसका एक उत्तर दिया था, यो पटिच्च समुत्पाद पश्यति सो धम्म पश्यति।
हम्म हम्म।
यो धम्म पश्यति सो मम पश्यति। भगवान बुद्ध कहते हैं कि अगर मेरे को जानना है तो धम्म को जानो, और जो धम्म जानना चाहते हो पर प्रतीत्य समुत्पाद जाने, जानो।
मतलब वो वो का, कार्य कारण भाव को जानो। जी।
और विश्व में जो भी हो रहा है वो कारोबार चल रहा है, वो कार्य कारण भाव पर चल रहा है।
जी जी।
और ये बुद्ध का बेस है, बुद्ध धम्म का बेस है।
हम्म हम्म।
इसलिए बाबा साहब अंबेडकर जी ने ए बुद्ध एंड धम्मा में कहा कि चार आर्य सत्य पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया कि ये भगवान बुद्ध ने नहीं, यस, नहीं कहा था, बाद में प्रक्षेपित किया गया है।
जी। उसके उसके प्रीफेस में ही। हाँ। हम्म हम्म। जी जी। हाँ।
तो मेरे सामने सवाल आया कि फिर वो दो आर्य सत्य कौन से?
जी।
तब मैं रिसर्च के लिए 28 साल लगे मुझे।
जी।
तो मैंने विपसना के ऊपर रिसर्च जितना महत्वपूर्ण नहीं लगा, उतना मुझे बाबा साहब अंबेडकर के ज्ञान प्राप्ति पे लगा।
हाँ।
उसमें जो चार स्टेजेस है, बहुत महत्वपूर्ण स्टेजेस है।
हम्म हम्म।
पहली, विवेक और विश्लेषण।
जो बाबा साहब करते हैं।
बाबा साहब ने और बुद्ध को जिससे ज्ञान प्राप्त हुआ, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि बुद्ध को ज्ञान कैसे प्राप्त हुआ।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
आज की विपसना को बाद में सोचेंगे।
जी।
तो पहले विवेक एंड विश्लेषण, दूसरी आती चित्त की एकाग्रता,
जी।
तीसरी में समचित्तता मनोनिग्रह, और बाद में चौथी अवस्था में उसके पवित्रता का सबका संयोग।
हम्म हम्म। जी।
अब इससे क्या होता है, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि बाबा साहब ने ये ध्यान साधना हमें दे दी थी।
हम्म हम्म। जी।
हम लोग विपश्यना की तरफ चले गए तो बाबा साहब का कहना था कि वो समाधि मार्ग है। अगर आप पांचों निवरण को हटाना चाहते हैं तो आपको पांचों निवरण अगर आप हटाना चाहते हैं तो आपको सम्यक समाधि करना पड़ेगा। और सम्यक समाधि किसी ने पढ़ा ही नहीं, तो बड़ी यानी बाबा साहब ने राह दे दी थी, हम लोग समझ नहीं पाए थे।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए हाँ,
तो ये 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 जो ये जो राह है इसको इसको आप क्या क्या समझते हैं?
यही राह बुद्ध की सच्ची राह है। इसको अष्टांग मार्ग, अष्टांग मार्ग कहते हैं। और अष्टांग मार्ग के ही ये आखिरी की कड़ी है सम्यक समाधि। अब बाबा साहब ने बिल्कुल क्लियर कर दिया, जिसके वजह मुझे विपश्यना में रिसर्च करने का मौका मिला।
तो इसका इसका रास्ता कैसा था?
बहुत सरल, बहुत सरल।
जी।
भगवान बुद्ध ने जो भी बात बताई वो बहुत सरल बताई। स्वाखातो भगवतो धम्मो संदिट्ठिको अकालिको एहिपस्सिको।
हम्म हम्म।
भगवान बुद्ध ने कहा, बिल्कुल स्पष्ट कहा, क्लिष्ट तो हम लोगों ने बनाया उसको।
अच्छा।
हाँ, इसीलिए
तो तो तथागत इस बात को कैसे समझाते हैं?
तो बहुत आसान है कि अष्टांग मार्ग ही निब्बान है, इसे बाबा साहब कहते हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो मैंने अष्टांग मार्ग को रिसर्च के लिए लिया
अच्छा।
और मैं बहुत चकित रह गया जब मैंने अष्टांग मार्ग का प्रयोग किया। एक फेल्यूर लड़की मेरिट आ रही, अट्ठावन टके एक दो मेरिट आते तो बात थी, पंद्रह में से दस अष्टांग मार्ग के <laughs> से पढ़ाए हुए तरीके से, और वो बाबा साहब ने दिए।
हम्म हम्म।
तो फिर मैंने वो रिसर्च को इतना साल इसलिए लगा कि मन, ये मन का सारा खेल है। मनोपुब्बगमा धम्मा मनोसेठा मनोमना मन साचे पसन्ने न भासती व करोति वा तत्तो न सुख मनवेति छायावान पाहिने। मतलब आप कुशल मन से कुछ करते हैं तो सुख आपके पीछे वैसे आता है जैसे छाया आती है।
बिल्कुल।
तो ये पहली कड़ी मैंने लिया जो कि यमक वग्गों में दो जोड़ी थी कि दुख कैसे आता है और सुख कैसे आता है। तो यहाँ से मैंने रिसर्च को आरंभ किया।
अगर हमारा समाज गरीब है तो कोई कारण होना चाहिए, बिना कारण तो कुछ होता ही नहीं।
बिल्कुल।
तो इसीलिए पहले मैंने हमारे बहुजन समाज के 240 प्रॉब्लम को एनालिसिस किया, बस्ती में जाकर, स्कूल में ये वो मशीना लेकर।
हम्म हम्म।
तो 240 उनकी समस्या मुझे मिली कि जिसमें आर्थिक, सामाजिक, मानसिक और पारिवारिक ऐसे बहुत सारी समस्याएं हैं बता है।
जो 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 भी बता पाए। जी।
तो वो स्टडी करना इसलिए कठिन था कि उस समय जाईबाई चौधरी ज्ञानपीठ में सिर्फ लड़कियां थी, <laughs> लड़के थे ही नहीं।
अच्छा।
और बस्ती में जाकर वो बात करना, उनके इंक्वायर करना बड़ी मुश्किल गई थी।
हम्म।
और मुझे बड़ा साथ दिया बच्चों ने, और ये काम एक बाय एक स्टेप बाय स्टेप चला।
जी।
पहले हमने उनके संवेदनाओं का स्टडी किया कि ये क्लास में अगर ये पढ़ाया जाता तो उसके बाद ये क्या कर रही है, ये कैसी सोच रही है। वो जहाँ जाती थी मशीन उसको फॉलो करती थी और टेप करते थे।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो इस प्रकार से हमने संवेदनाओं को स्टडी किया। अब भगवान बुद्ध ने वेदना सूत्र में 108 संवेदनाएं बताई हैं।
जी।
तो उसमें प्रिय, अप्रिय, जो प्रिय भी नहीं अप्रिय भी नहीं, इसको मान के हम चले।
हम्म हम्म।
इस प्रकार से फिर मल्टीप्लाई होते जाते हैं।
हम्म।
तो ये संवेदना क्या है भाई, सवाल था।
हाँ। जी।
तो बस रिसर्च आरंभ हुआ, प्रैक्टिकल रिसर्च था, कोई किताबी नहीं था। तो हमने देखा कि ये तो बड़ा महत्वपूर्ण है, ये अष्टांग मार्ग तो बिल्कुल सच्चा मार्ग है। तो हमने पहले किया कि भाई तेरे को कितने मार्क है, तू फेल हो गई, आरती साखरे दसवीं में फेल हुई थी, ठीक है कोई बात नहीं, मेरिट आने का ये रास्ता है, बाबा साहब ने बताया, चल इसको फॉलो कर, बुद्ध का मार्ग है।
अच्छा। हम्म।
वो ढाई लाख में से सातवें मेरिट आई। फिर हमने बोले चल तू तो ब्राह्मण लड़की है गौरी परांजपे, तू फॉलो कर, उसको अट्ठावन परसेंट मार्क थे, वो चौथी मेरिट आई।
हम्म।
ऐसे करीब से करीब करीब एक सौ तिरानवे मेरिट आए और उसके बाद अभी साढ़े चार सौ पाँच सौ मेरिट आए। इसका मतलब ये बताने का कि जाईबाई चौधरी ज्ञानपीठ में ये जो अनुसंधान हुआ ये इसलिए महत्वपूर्ण है कि आज की शिक्षा इसको पॉलिसी को एक दिशा दे सकता है, और इसलिए हम लोगों ने प्रतीत्य समुत्पाद पर पूरा ध्यान आकर्षित किया।
जी। हम्म हम्म। आ,
तो बोलिए,
जी आप कुछ कह रहे थे।
ये प्रतीत्य समुत्पाद की पहली जो बारह कड़ियां हैं इसको अनुलोम प्रतीत्य समुत्पाद कहते हैं, और दूसरी बारी बारह कड़ियां हैं ये अज्ञान से दुख तक और दुख बोध से लेकर निब्बान तक, बड़ी प्यारी है दूसरी बारह।
जी। हम्म हम्म।
इसमें हमारे सारी समस्याओं के हल है।
मतलब ये जो ब- बौद्धों के जो संकेत चिन्हों में जो हम देखते हैं कि जो चौबीस का कलियों वाला जो चक्र जो दिखता है है ना?
हाँ अश बिल्कुल बिल्कुल हाँ जी।
जिसमें चौबीस आर्य बने होते हैं।
वही जी हाँ वही प्रतीत्य समुत्पाद है और वही धम्मचक्र प्रवर्तन सुत्त है।
अच्छा उस उसी को धम्म चक्र अच्छा बहुत से लोग उसको अशोक चक्र भी कहते हैं।
प्रवर्तन चक्र कहते हैं। हाँ क्योंकि अशोक सम्राट अशोक जी ने उसे अपना सिंबल बनाया।
अच्छा।
लोगों को उसके पहले का नहीं मालूम।
अच्छा इसलिए उनके नाम से उसको लेकिन वास्तव में वो धम्म चक्र है।
हाँ उनके नाम से। जी हाँ धम्म चक्र है।
तो यदि प्रतीत्य समुत्पाद का ये जो नियम है आपने तो बिल्कुल जहाँ स्कूलों में बच्चों के जो बौद्धिक विकास है उस पर इसका आपने इस्तेमाल किया।
जी
इस वक्त हम लोग अगर देखें तो हमारा पूरा जो परिवेश है ये पूरा परिवेश जो है वो बहुत सारी समस्याओं से जूझ रहा है।
जी
मानसिक तनाव जो है वो बहुत ज़्यादा है और लोग इस समय ये बात तय नहीं कर पा रहे हैं कि उनके सामने जो परिणाम आ रहे हैं वो परिणाम किस कारण से आ रहे हैं।
जी हाँ। क्या बात है, बहुत
भाई आप आपने तो ये बात ज़रूर फाइंड आउट की कि भाई बच्चों के पास समस्या क्या है, उन समस्याओं के निराकरण की आपने खोज की कि भाई इन बच्चों को ये फला वातावरण नहीं मिला, ये फला चीज़ नहीं मिली, तो आपने वो चीज़ उनको प्रोवाइड करी, उनके परिणाम बदल गए। लेकिन यहाँ लोगों के पास बहुत सारी समस्याएँ ऐसी है कि जिनके परिणाम तो उनके सामने हैं, लेकिन उसका कारण उनको नज़र नहीं आता।
तो
तो, तो इसकी इसकी खोज आप कैसे करते हैं?
बहुत आसान है कि भगवान बुद्ध ने अनुलोम प्रतीत्य समुत्पाद में कहा, अविद्या पच्चया संकारा संकारा पच्चया विज्ञानम विज्ञानं पच्चया नाम रूपं नाम रूपं पच्चया षडायतन षडायतन पच्चया पस्सया पस्सया पच्चया ऐसी आगे तक का मैं उसको हिंदी में बताता हूँ कि पाली लोगों को उतना समझता नहीं है।
हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
अज्ञान से, अज्ञान कैसे, अज्ञान जो है अविद्या जिसको बोलते हैं, अज्ञान से संस्कार निर्माण होता है
जी जी। हम्म।
और संस्कार से मन निर्माण होता है। मन मन तो रिकॉर्डेड मेमोरी है, एक चेतन मन है, एक अचेतन मन है। चेतन मन में, अचेतन मन में बहुत ताकत है, ये दोनों रिकॉर्ड रिकॉर्डेड मेमोरी है।
हम्म हम्म।
अब चेतन मन में तो हम लोग देखते हैं कि बाहर से जो पांचों इंद्रिया द्वारा हम ग्रहण कर रहे हैं
जी।
वो रिकॉर्ड होता है। तो ये अचेतन मन में रिकॉर्ड होने के बाद में अचेतन मन डायरेक्ट प्रतिक्रिया करता है, वो अपनी कोई राय नहीं देता, बस यहीं से स्टार्ट होता है, यहीं से स्टार्ट होता है बीमारियों का।
अच्छा।
तो हम लोगों को सवाल आया था कि ये लड़की घर क्यों है, ये आई क्यों नहीं स्कूल, हमारे लिस्ट पे रहते थे।
हम्म हम्म।
तो हमने देखा कि ये बीमार है। बीमारी का क्या कारण हो सकता है?
हम्म।
बीमारी है, मलेरिया हुआ तो उसका कोई कारण तो होगा ही। अगर कारण है तो उस पर उपाय है, मगर कारण पता चलना चाहिए।
ऐसी हमारे देश में कोरोना आया। कोरोना तो वायरस है, ऐसे तो दो लाख वायरस हैं बोलते लोग। वैसे बहुत सारे रोगों से मृत्यु तो होता ही है, मगर भगवान बुद्ध ने कहा कि जो डरा हो मारा, डर से बाहर आ जाओ। और डर से तब बाहर आ जा सकते जब आपको राह मिल जाए, स्पष्ट राह, क्लियर रहा।
तो लोग ऐसे डर से, भय से कैसे बाहर आते?
पहले हाँ, बहुत आसान है। मैंने अभी जो सूत्र बताया कि अविद्या पच्चा संकारा, संकरा पच्चा पच्चा, तो ये संकरा पच्चा विज्ञान मन कैसे हुआ? संस्कारों से हुआ। संस्कार गलत तो मन में रिकॉर्डिंग गलत।
हम्म हम्म।
और इसके आगे फिर शुरू हो जाता कि अविद्या से संस्कार बना, संस्कार से मन बना, मन से नाम रूप बना। कोरोना क्या है, उसको हम लोगों ने नाम दिए। उसके बाद षडायतन, ये छठ इंद्रिय काम करने लगते हैं और बाद में स्पर्श विज्ञान तैयार होता है। ये स्पर्श बहुत इंपॉर्टेंट। अब मैं ऐड देख रहा हूँ, मोबाइल में आ रहा है, न्यूज़ में आ रहा है, पूरे न्यूज़ चैनल और पेपर में वही है, कोरोना ही है। अब ये पांचों इंद्रियों से रिकॉर्ड हो गया। उसके पास अज्ञान के वजह से उसको एक्सेप्ट करने का छोड़ के कुछ नहीं है। तो एक्सेप्ट करने के बाद क्या पैदा करेगा वो? डर, क्योंकि मृत्यु का भय सबको है, मृत्यु का भय सबको है।
हम्म हम्म।
मगर जो धम्म जान लेता है मृत्यु के भय से निकल जाता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए ये प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत वहीं तक नहीं ठहरा। पस्या पच्चा वेदना, वेदना पच्चा उपादानम, उपादानं पश्चात तो इधर हो जाता जाति जरा मरण और दुख। तो अज्ञान से दुख तक की बारह कड़ियाँ हैं। अगर ये बारह कड़ियाँ हम लोग समझते हैं तो बीमारी तो अलग बात हुई, हम गरीबी से निकल जाएंगे, हम हमारी समस्याओं से निकल जाएंगे, हम हमारी कठिन से कठिन समस्या पर हल ढूंढ सकते हैं। इतना अच्छा मार्ग है, मगर ये मार्ग अधूरा है। ये अनुलोम प्रतीत्य समुत्पाद है, ये अज्ञान से दुख तक आता है। मगर इसके बाद जो शुरू होता है वो प्रकाश का मार्ग है, बारास, और उसको बोलते हैं पटिलोम प्रतीत्य समुत्पाद। आज तक हम लोग दुख करते रहे, दुख करके क्या फायदा? दुख का बोध करो, यही तो आर्य सत्य है। दुख का बोध होना चाहिए। अगर दुख का बोध हुआ तो हम इलाज करेंगे।
मतलब जो जिन समस्याओं से गुजर रहे हैं उन समस्याओं को देखें, उसको अनुभव करें और अनुभव करने के बाद उसका मार्ग भी ढूंढें कि इससे निकलने का मार्ग क्या है।
देखे, अनुभव करें जी
लेकिन बहुत सारे लोगों ने इससे निकलने का मार्ग जो चुना, बड़ा गलत मार्ग है। बहुत सारे लोग आत्महत्या की ओर मुड़ गए।
जी हाँ,
ये ये जो स्थितियाँ बनी, आपको क्या लगता है कि ये प्रतीत्य समुत्पाद के यानी कार्यकरण भाव के किस क्षेत्र में रखा जाएगा इसे?
ये अज्ञान है।
क्या क्या इसे इसे नियति कहा जाएगा?
नहीं, ये अज्ञान है। अज्ञान से दुख आता है, उसकी मृत्यु का कारण उसका अज्ञान है। अगर ये अज्ञान दूर कर दो,
हम्म हम्म।
अज्ञान से बना हुआ संस्कार है, कुशल संस्कार दे दो।
लेकिन इसी बात को जब लोग जब समझाते हैं तो बहुत सारे लोग तो इसको नियति मानकर चल रहे हैं, बहुत सारे लोग इसको कर्मों का फल मानकर चल रहे हैं। <laughs> मतलब हम जिसको एक वैज्ञानिक तरीके से समझने की कोशिश करनी चाहिए जिन चीज़ों को, उन चीज़ों को, फिर ये जो बात है कि ये कर्म सिद्धांत, मतलब ये जो उनके सामने फल आया ये उनके कर्मों का फल है, ऐसा जो कहा जाता है, तो इस बात को आप कैसे समझाएंगे? क्योंकि इसका भी प्रतीत्य समुत्पाद से बड़ा नज़दीकी संबंध आता है।
जी हाँ जी हाँ। मेरे ग्रैंडमदर ने 1922 में जब स्कूल निकाली तो उसकी माँ कहती थी
जी। हम्म।
कि हमारा नसीब यह है कि हम मजदूरी करें और सवर्णों की सेवा करें।
हम्म।
उसके माइंड ने मान लिया था, पर जाई बाई ने नहीं माना।
हम्म।
जिस टाइम सारे स्त्री शूद्रों को पढ़ाई मनाई थी, महापाप समझा जाता था, उस टाइम जाई बाई सिर्फ पढ़ी नहीं, टीचर बनी और घर घर जाके उसने ये किया। ये बाबा साहब से मिली हुई चेतना थी 1920। तो सवाल ये आता है कि अगर अज्ञान दूर कर दिया जाए तो हमारी समस्या को दूर करने का हम कर सकते हैं बहुत आसानी से। अभी प्रारब्ध की बात है, हजार साल से
जी।
वही थोपा जा रहा है उनके उनके पास, उनके सर पर, उनके इंद्रियों द्वारा ब्रेन में, जो गलत है। इसलिए भगवान बुद्ध ने ईश्वर की संकल्पना को नकारा।
तो इसे निकाले कैसे?
बहुत आसान है।
कैसे?
कोई बात आज मुझे बताइए कि बस्ती बस्ती में जाकर अगर कोई कैडर है, धम्मा कैडर है, और वो रोज उन्हें अवेयर करने का प्रयास करता है,
जी। हम्म। जी।
और ऐसे कोई सौ कैडर है एक बस्ती में,
हम्म।
वो ट्रेंड है, जैसे कांशीराम जी ने ट्रेंड किया था बामसेफ में, तो ऐसे ट्रेंड कैडर्स अगर बनाए जाए तो हज़ारों लोगों को पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। ये जाके उनका प्रबोधन करेंगे, समझने की। अब ये जो संस्कार बनाएंगे वो अचेतन मन में आएगा, अचेतन में आए तो चेतन मन से आने वाले संस्कारों का ये होगा, और वो सोचेगा। बाबा साहब ने यही तो किया, वो सोचने पे मजबूर किया।
हम्म।
तो इसलिए मूकनायक में सिंबॉलिक था वो, कि उन्होंने सोच, सोचने पे मजबूर किया और जिन्होंने सोचा वो बाहर आ गए। तो पहले हम लोगों ने 1956 में ये सोचे कि ऐसी काल्पनिक भगवान है ही नहीं और आत्मा भी नहीं है, तो हम लोग कुछ लोग उससे बाहर आ गए। मगर इतना बड़ा समाज जो हजारों साल से वो संस्कार को ले रहा, तो वो तो कर्म का ही फल बोलेगा, क्योंकि उसे वही पढ़ाया गया, उसके दिमाग में वही डाला गया। अब आप नया सॉफ्टवेयर लोड कर दो।
नहीं, अ, हम इस चीज़ को थोड़ा सा अ, अलग तरीके से अगर समझने का प्रयास करें तो हम जानना ये चाह रहे हैं आपसे कि अ, ये जो लोग इस वक्त में जो हेल्थ इश्यू से परेशान नहीं है, वो सुसाइड में जा रहे हैं, वो किसी अन्य अन्य कारणों से जा रहे हैं।
जी। जी हाँ।
ये जो प्रकृति का इस समय का जो काम चल रहा है, ये काम क्या है? ये कार्यकारण भाव के किस स्थिति में बैठता है?
हाँ, तो
इसकी इसकी कौन सी स्टेज है?
सुसाइड एक प्रवृत्ति है। It is one program in the mind, एक प्रवृत्ति है वो। वो प्रवृत्ति को कारण रहती है परिस्थिति। परिस्थितियों से आदमी सुसाइड कर लेता है, क्योंकि वो अपनी जान को अपनी मृत्यु मृत्यु से ज़्यादा ये करता है, इसलिए वो सुसाइड कर लेता। पर सुसाइड का एक कारण कभी नहीं होता, उसको प्रत्यय कहते हैं। प्रतीत्य समुत्पाद एक कारण से कभी कुछ नहीं होता, बहुत सारे कारण रहते हैं। फिर एक कारण ऐसे आता है कि उस टाइम में वो सुसाइड कर लेता है,
मतलब कोई एक कारण एक बड़ा निमित्त बनकर सामने होता है, लेकिन उसके पीछे बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं कि जिन कारणों से ऐसा हो जाता है।
बस। और वो फिर अनेक कारण से उसके, हाँ, ऐसी होता है। अब समाज में आप सोचिए,
मतलब एक बहुत सारे सामूहिक कारणों का एक परिणाम है ये।
एक परिणाम सुसाइड है।
अच्छा।
अब ये अपने किसान सुसाइड कर रहे थे,
हम्म हम्म।
उनका अपन एनालिसिस करी कि उसने सुसाइड क्यों किया, तो आपको ये बात स्पष्ट हो जाएगी।
मतलब उनके सामने एक बड़ा कारण तो है कि उनके पास में क- म- फसलें नहीं हैं, आ, उनकी खेती में कुछ हो नहीं रहा है और बहुत सारा कर्जा उन्होंने ले रखा है, उसको चुकाए कैसे, ये समस्या।
हाँ। हाँ। हाँ, इस इतने प्रत्यय, इतने कारण है, और वो एक जगह आता है, वो अपने फैमिली से बहुत प्यार करता है कि मैं इनके लिए कुछ नहीं कर सकता, सुसाइड कर लेता है।
हम्म हम्म।
तो सवाल ये है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि आज टीवी माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से जो बताया जा रहा है, वो कोरोना की संख्या बताई जा रही है, कोरोना के बारे में बताया जा रहा है, कोरोना का डर पैदा किया जा रहा है। उसकी जगह अगर आप विज्ञान बताएँ, साइंस बताएँ, अगर परफेक्ट साइंस बता दिए तो वो धम्म हो जाता। क्योंकि बाबा साहब धम्म की व्याख्या करते टाइम कहते हैं, perfection in life is Dhamma, to attain nibbana is Dhamma.
तो वो वहाँ पे लागू होता था धम्म का ये। तो रोज सुबह से शाम अगर हम चर्चा कर रहे हैं देश की समस्याओं पर और कोरोना पे कर रहे हैं, देश के जो अनावश्यक समस्याएँ हैं उस पर हम लोग बहस कर रहे हैं। अगर हम कोरोना के कारणों पर, वैज्ञानिक कारणों पर बहस करें और प्राकृतिक, बस प्राकृतिक आहार से हम कितना अच्छा हो सकते हैं।
अब उसकी यथास्थिति पर करें। हम्म हम्म।
हाँ, और है क्या ये, कितने दिन रहता है ये, बुखार है, खांसी है, इसके लक्षण ये है, इसके लक्षण वो नहीं है, ये तो निरंतर बदल रहा है, वो कोविड बदल रहा है। ये आज एक है, कल दूसरा है, अभी तो इम्यून हो जाएगा सब तरफ, तब कोरोना से फाइट भी कर सकेंगे अपन। पर सवाल यह है कि इतना भयानक नहीं है जितना बताया जा रहा है। इसको इसलिए कुछ नेचुरोपैथिस्ट ने इस पर आहार थेरेपी बताई कि ये डाइट लो भैया, आप ठीक हो जाओगे। तो ये दो एक्सट्रीम हो गया, सिर्फ डाइट नहीं, उसके साथ में दवाई भी चलनी चाहिए, क्योंकि वो डाइट जब तक असर करेगा तब तक तो ये ये भी अफेक्ट हो है, साइंटिफिक वे है।
मतलब बहुत सारे अल्टरनेटिव वेज हैं और जो साइंटिफिक वे है,
तो इनका एक बैलेंस्ड उपाय ढूंढकर उसे समाज तक पहुंचाना चाहिए और उसके जरिए समाज में प्रबोधन करना चाहिए। पहले डर भगा देना चाहिए,
मतलब तब परिणाम बदलेंगे।
तब परिणाम। अब आप देखिए हॉस्पिटल्स में, अभी हमारे यहाँ के क्लर्क को के इसको ये हो गया, कोरोना हुआ, तो उसको साढ़े चार लाख रु-, चार लाख रुपए मांगे। वो बेचारे को वो घर गया, उसको दवाई दी गई, आहार बदला गया, वो ठीक हो गया अभी पाँचवें दिन में। तो सवाल ये है कि कोरोना के नाम पर बहुत बड़ा बिजनेस भी तो एस्टेब्लिश्ड हो गया। इसको भगवान बुद्ध कहते हैं तृष्णा, लोभ।
हम्म।
ये जितने विकार हैं ये हमको गलत संस्कारों से निर्माण हुए हैं और उसके जगह अगर हम सही संस्कार दे दें, अब दे कहाँ से सकते? तो आज का मीडिया है ये सोशल मीडिया और हमारा टीवी मीडिया, यहाँ से निरंतर सवेरे दोपहर में शाम में अगर हम लोग वो संस्कार देते हैं कि जिससे आदमी निर्भय हो जाए और लड़ाई के लिए तैयार हो जाए, तो पहले डर भगाना पड़ेगा।
आपको क्या लगता है इस बात को हमें समेटना होगा, क्योंकि प्रतीत्य समुत्पाद अपने आप में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है।
बिल्कुल,
आ, लेकिन अगर ये जो डर भगाने वाली जो थ्योरी है, अगर इसको आ, बड़े ही शॉर्ट में अगर समझाना चाहें और इस पूरे चर्चा को अगर हम समराइज़ करना चाहें तो आप क्या कहेंगे?
तो बहुत आसान है। जैसे दुख बोध है, कोरोना का बोध कर लीजिए कि है क्या, दुख बोध हो गया तो उसके बाद प्रमोद आता है।
जी।
ये पटिलोम प्रत्यय समुदाय प्रमोद आता है, अपने को खुशी होती है, आनंद होता है कि मैंने जाना, अब डर भाग गया।
जी। हम्म हम्म।
तो ये, ये ऐसी चलती है ये कड़ी कि ये आती है, एक के बाद एक आती है, सुख, प्रक्षब्धि, विराग वगैरह निब्बान तक है। ये जो कड़ियाँ हैं इसको सिंप्लीफाइड करके लोगों तक तो पहुंचाया जा सकता बड़े बड़े आसानी से, एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्म में।
जी।
क्योंकि भगवान भगवान बुद्ध ने कहा है साक्षातो भगवतो धम्मो, उन्होंने बहुत सरल भाषा में बताया, हम लोगों ने उसको एक किया। और अगर हम लोग इसके सहारे, प्रतीत्य समुत्पाद के सहारे अष्टांग मार्ग को प्रोजेक्ट करते हैं तो निश्चित है हम इस समस्या से बाहर आ सकते हैं, बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल आसानी से।
जी।
हाँ, ये तो बात सही है कि इतने साल से इतनी महामारी आई, बीमारियाँ आई, कुछ लोगों का मृत्यु हुआ, उसका एक ही कारण थोड़ी था, बहुत सारे कारण थे। अब वो कारण किसी ने बोला कोरोना से मर गया तो ये कोरोना थोड़ी कारण था सिर्फ, तो और भी हो सकते हैं ना। अब टीबी से इतने पाँच लाख लोग मरते हैं और इससे मरते हैं, तो कभी उसका इतना डर नहीं पैदा किया गया। अब ये डर के बीमारी से <laughs> लोग ज़्यादा ये हो गए।
निराशाएँ जो है वो निराशाएँ भय के कारण भी उत्पन्न हो जाती हैं।
जी।
एक दूसरी स्थिति है कि लोग परेशान तो है, तनाव में तो हैं, लेकिन परेशानी और तनाव ये कोई एक किसी घटना का परिणाम नहीं हो सकते। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो तनाव उत्पन्न करती है और उसके कारण हम सब परेशानी की ओर चले जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इसका कोई उपचार नहीं होता। हम इस समय Acharya Sudhakar Chowdhary सर से ये बातचीत कर रहे थे और चौधरी सर बड़े सामान्य रूप से, बड़े सहज रूप में, बड़े हंसते हुए वो कहते हैं, हाँ बड़ा आसान है तनावों से भी निकलना, हाँ बड़ा आसान है निराशाओं से भी बाहर आना, हाँ बड़ा आसान है परेशानियों से जूझना। तो परेशानियों से जूझा जा सकता है और उन परेशानियों से निजात भी पाई जा सकती है, उनसे बाहर भी निकला जा सकता है, तनाव से भी हम लोग बाहर आ सकते हैं। लेकिन उसके लिए एक बात जो चौधरी सर बड़ा जोर देकर कहते हैं कि हमें पहले तो अज्ञान से बाहर आना होगा और अपने जीवन के प्रति जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण होता है उसको अपनाना होगा। हमें जीवन का वो रास्ता चुनना होगा जिस रास्ते पर हम ये रियलाइज करें, अपनी अनुभूति में ले आए कि हाँ ये दुख है, उसका बोध हो जाना चाहिए। अगर वो बोध हो जाता है तो फिर इस बात की खुशी भी होती है कि मैंने दुख के अस्तित्व को जान लिया है।
अब जब उसके अस्तित्व को जाना तो उसका कारण भी समझ में आता है, और जब कारण समझ में आता है तो उसका निराकरण भी मार्ग अपने आप खोलता चला जा, जाता है। और ये जब निराकरण के मार्ग खुलते हैं तो यहीं से परिणाम बदलने लगते हैं। जिन परिणामों को हम चाहते हैं वो परिणाम आने लगते हैं। चौधरी सर ने एक बड़ा अच्छा उदाहरण दिया कि यदि आप कुशल मन से, यानी कि अच्छे मन से किसी कार्य से जुड़ जाते हैं तो निश्चित रूप से वहाँ सफलता आती है, क्योंकि जब कार्य अच्छा हो रहा है कुशल मन के साथ तो बस वहाँ सुख वैसे ही चला आता है जैसे मनुष्य के साथ उसका कभी न साथ छोड़ने वाली छाया। और ये जो बात है ये चौधरी सर हम, आ, इस समय आ, हमें समझा रहे थे। चौधरी सर, आप हमारे साथ आए और हमसे बातचीत की। इस पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत धन्यवाद।
Thank you. जय।
आप बने रहिएगा AWAAZ INDIA के साथ। प्रोग्राम आगे भी जारी है।